वीर सराफ जी, भारतीय जनता पार्टी क्रेडिट तो लेती है कि अ, 2019 में 5 अगस्त के बाद हमने ही डिसीजन लिया, एक पॉलिटिकल डिटर्मिनेशन और विल दिखाया, लेकिन क्या भाजपा का रिफ्लेक्शन जम्मू कश्मीर चुनाव में दिखेगा?
लिया।
मेंबर ऑफ पार्लियामेंट इलेक्शंस में तो एज सच नहीं कश्मीर वैली में था, इस बार कैंडिडेट्स हैं, तो आप किस तरह से उस मैसेज को आगे ले जा रहे हैं? क्या मुश्किल है क्योंकि टारगेटेड किलिंग्स भी हो रही हैं अभी?
देखिए पूजा जी, एक दो चीज़ों को हमें अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। मैं जो मेरा कैंपेन है, मैं अपने कैंपेन की बात करूंगा, मैं यूथ को एड्रेस करता हूं और हम कश्मीरियों में कश्मीरियों में क्या प्रॉब्लम है, हम अपने बच्चों को सच्चाई से दूर रखते हैं, चाहे वो कश्मीरी मुस्लिम हो चाहे वो कश्मीरी हिंदू हो।
हम्म हम्म
हम अपने बच्चों को बताते नहीं हैं, कश्मीरी पंडित नहीं बताता है जम्मू में हम जम्मू में क्यों है, और कश्मीरी मुसलमान नहीं बताता है कि कश्मीरी पंडित यहाँ क्यों नहीं है।
हम्म कहाँ गए? नहीं थे, हाँ, क्यों नहीं?
तो ये प्रॉब्लम हम लोगों में है। तो मैं यहाँ के यूथ को, जो मेजॉरिटी कम्युनिटी का यूथ है, मैं उसको एड्रेस करता हूँ।
हम्म
Let us go to the root of the militancy.
हम्म
और जब मैं रूट ऑफ द मिलिटेंसी देखता हूँ,
हम्म
it is National Conference, Congress and PD, PDP तो था नहीं, नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस इकट्ठे मिलकर इन्होंने यहाँ मिलिटेंसी क्रिएट की और बेगुनाहों को मरवाया।
हम्म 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 हम्म
Innocent Kashmiri was handed over gun in his hand.
हम्म हम्म
He was given money to pelt stones. Let us be very honest.
हम्म
ये एक आम कश्मीरी ने अपने बच्चे को नहीं बताया। जब मैं गया इंटीरियर्स में, शांगस अनंतनाग ईस्ट कॉन्स्टिट्यूंसी में, जब मैं इंटीरियर्स में गया, आप यकीन नहीं करोगे, most of the youths did not know the history कि यहाँ मिलिटेंसी कैसे क्रिएट की गई है।
हम्म हम्म
सबको लगता है कि कश्मीरी पंडित एक डेमन है, वो नया ही है इस दुनिया में, ये कौन सी जाति आ गई कि कश्मीरी पंडित।
हम्म हम्म बीजेपी नेता को सुनते हैं लोग या कोई गुस्सा है बीजेपी नेता के खिलाफ?
No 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 no, believe me, believe me, you will be surprised by the result of this elections.
बीजेपी का मैसेज पहुंच पा रहा है ग्राउंड पे?
I assure you that part.
Okay, will be surprised. Okay.
Not that I will win, I am not telling about myself, but you will be surprised because there is an undercurrent in the youth.
Hmm
They are understanding that this is a fight for the chair for PDP and NC.
hmm
It is a fight for the chair. It is not fight for common people.
hmm
क्योंकि कश्मीरी Kashmir का नौजवान जो अभी बात चल रही थी पीएचडी वाला है पोस्ट ग्रेजुएट है वो समझ रहा है कि खराबी किधर है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और believe me there will be astonishing results.
हम्म। Daisy, आप किस तरह अप्रोच करती हैं? बस आखिरी कुछ कमेंट्स लेंगे क्योंकि टारगेटेड किलिंग्स भी सच हैं, हो रही हैं, कश्मीरी पंडित्स की भी हो रही हैं, जो बाहर से काम करने आ रहे हैं उनकी भी हो रही है, आइसोलेटेड किलिंग्स है, लेकिन एक डर तो बिठाने का एजेंडा है। तो कैसे आप अप्रोच करती हैं, आप किस तरह आगे प्रोग्रेस कर रही हैं इसमें?
सबसे पहले मैं वीर जी को या वीर भैया को ये कहना चाहती हूँ, डर इनको जम्मू में ही छोड़ के आना था जब ये Kashmir आ गए काम करने के लिए। एज ए BJP worker यहाँ पर रिप्रेजेंटेटिव्स बहुत आ गए, इन्होंने काम किया। मैं भी पुलवामा में थी, इनका ऑफिस भी पुलवामा में ही था। मैं ग्राउंड जीरो पे घूमती थी, गांव-गांव जाती थी विदाउट सिक्योरिटी, BJP office से वहीं से गुजरती थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
जितने भी यूथ जुड़े हुए थे पुलवामा में, BJP ऑफिस में जाते थे, सिर्फ रैलीज में ही जाते थे।
हम्म। हम्म।
लेकिन ग्राउंड जीरो पे ये मुझे देखने को मिला, गांव वासी जो है, ग्राम जो मैं गांव एक लुक उनके पास कोई BJP वर्कर नहीं गया, उनको नहीं पूछा आपका दर्द क्या है, आपको जॉब चाहिए, क्या चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
रैलीज हमने बहुत करी, हम मोटरसाइकिल्स पे निकले, हमने झंडे लहराए, हम BJP वर्कर्स हैं, और हमने उनका दर्द सुना नहीं।
हम्म। हम्म।
जो 90 का बच्चा जिसको 90 में जन्म हुआ है, उसका क्या था कसूर?
हम्म।
वो तो बेचारा न तो मिलिटेंट्स को जानता था, न तो कश्मीरी पंडित को जानता था, और उसी को क्यों गोली के सामने आना पड़ता, उसी को क्यों पीएसए लगता है, उसी को क्यों मार पिटाई हो रही है?
हम्म।
ये आज तक किसी ने बात नहीं की, ना नेशनल कॉन्फ्रेंस ने, ना कांग्रेस ने, ना बड़ी बड़ी पार्टीज ने।
हम्म। हम्म।
ये मैंने बात छेड़ी कि मेरा 90 का बच्चा जो सफ़र कर रहा है, चाहे वो कश्मीरी हिंदू है या मुस्लिम है, वही तो हमारा फ्यूचर है।
हम्म।
उनको क्यों नहीं पूछा जा रहा है आपको चाहिए क्या?
हम्म।
लेकिन उनसे कभी आज तक नहीं पूछा। जो यूथ मेरे पास आता, मेरे साथ यूथ ही जुड़ा है, उन्होंने ही मुझे कहा कि आप आ जाइए आगे, जबकि मुझे यहाँ के यूथ ये भी बोलते थे मैडम एक दिन का सीएम बनो। मैंने कहा मैं अनिल कपूर नहीं हूँ, लेकिन आने वाले समय में आप देखेंगे डेज़ी रैना यहाँ कश्मीरियों की ओर, कश्मीरी पंडितों की आवाज़ ज़रूर उठाएगी।
हम्म। <laughs>
ये चीज़ है।
नायक नहीं नायिका ही शायद चांस है। संजय जी आप हमें बताइए, देखिए मंदिर में मैंने देखा कुछ मंदिर जो पहले टूटे थे काफ़ी चेंजेस हैं, बदल गए हैं, बनाए, अ, नए बन रहे हैं, काफ़ी इनिशिएटिव्स भी हो रहे हैं रेस्टोरेशन के। क्या ऐसा सरकार को करना चाहिए कॉन्फिडेंस जो ले, अ, माइनॉरिटी कश्मीरी पंडित कम्युनिटी के लिए, और एक, एक जैसे भाईचारा जो हो Kashmir में, जम्मू-कश्मीर में, वो फिर वापस आए, क्या आपको लगता है नेताज को और सरकार को करना चाहिए?
नहीं देखिए, इसमें अ, अगर हम प्रॉपर वे में अ, देख ले तो गवर्नमेंट को कदम बढ़ाने की ज़रूरत है।
हम्म।
कश्मीरी पंडित के साथ में मैं तो मैंने एक अपना एक थॉट दे दिया था आज से दस साल पहले उस वक्त की गवर्नमेंट को कि सपोज़ हम चार डिस्ट्रिक्टों का एक सैंपल लोगों को निकाले, दस लोगों को उस एज वाले, उस वक्त फोर्टी फोर्टी फाइव के, क्योंकि बीस बाईस साल उन्होंने यहाँ पर गुजारे थे, बीस बाईस साल का जो ये टर्माइल था, जब उनको आपस में बिठाएंगे आप तो आपस में जो उनकी इंटरेक्शन होगी वही इंटरेक्शन आगे लेके चलेगी।
हम्म। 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 हम्म।
कश्मीरी पंडित का स्पेस ऑनेस्टली न तो गवर्नमेंट दे सकती है न तो कोई एजेंसी दे सकती है।
हम्म। हम्म।
कश्मीरी पंडित की स्पेस अगर कश्मीर में वापस आएगी तो वो मेजॉरिटी कम्युनिटी के माध्यम से आएगी और खाली मेजॉरिटी कम्युनिटी ही उसकी स्पेस रिक्रिएट करेगी और वो रिक्रिएशन हर वक्त तैयार है।
हम्म। हम्म।
आज भी देखिए यहाँ का हमारा जो भी साथी वो एफर्ट कर सकता है दिल्ली में फाइव स्टार सेवन स्टार में भी बैठना, लेकिन वो फोन करता है अपने वही पुराने तीस साल चालीस साल पुराने दोस्त को, भाई कैसा सा छुक आप कहाँ पर हो, और वहाँ उसके घर में रात को रखता है।
हम्म। हम्म।
सेम वे में जब कश्मीरी पंडित वहाँ से आता है वो भी यहाँ ललितिया और किसी ताज में बैठ सकता है, but they call their old friends, कहाँ पर हो भाई, वो अपने पुराने मोहल्ले में जाकर उसके घर में रहता है।
हम्म। हम्म।
तो जो एक कम्युनिकेशन गैप थी वो कम्युनिकेशन गैप बहुत हद तक खत्म हो गई, इसमें कोई शक नहीं है।
हम्म।
आई एम नॉट एन प्रवक्ता बीजेपी, बट प्रेजेंट डिस्पेंसेशन ने एक माहौल बना दिया जिस माहौल की वजह से आज जुम्मा को मस्जिद शरीफ में जमात में लोग नमाज अदा करते हैं और नमाज अदा करने के बाद उनको डर नहीं लगता है बाहर जाने के बाद कोई पथराव होगा, मैं घर कैसे जाऊंगा, या कोई बच्चा स्कूल से शाम को जब जाता था कोचिंग के लिए, पढ़ने के लिए, उसको अब कोई पुलिस वाला पकड़ के वापस नहीं ले जाता है और उसको या गोली नहीं आ जाती है।
हम्म। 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 या गोली ना लग जाए। हम्म।
तो मेरा अपना ऑनेस्टली एक दो एजेंडा है जिस एजेंडा पर मैं काम करूँ। एक मेरा मेन एजेंडा है, मैं ड्रग माफिया के खिलाफ मैं कश्मीर में काम करूंगा, वही मेरा पॉलिटिकल एजेंडा है, वही मेरा अपनी अपनी कंस्टिट्यूंसी में हबकदल एरिया में हो या अनंतनाग में, मेरा यही मेन एजेंडा है, ड्रग मिनेस को खत्म करना है और जो भी उसमें इन्वॉल्व हो, चाहे बड़ा से बड़ा हो छोटे से छोटा हो, उसके लिए कहीं पर भी कोई जगह नहीं होगी।
बहुत जरूरी है। ड्रग ड्रग्स का इशू बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। हाँ।
अगर जगह होगी तो उसके लिए जेल में जगह होगी।
हम्म।
नंबर टू, हम लोग हमारे स्वर्गवासी नेता रामविलास पासवान जी का धन्यवाद देते हैं कि उनके माध्यम से 1996 में कश्मीर में रेलवे लेके आ गए।
हम्म। हम्म।
आज उमर अब्दुल्ला साहब कहते हैं मैं एक लाख रोजगार दे दूंगा, अच्छी बात है, रोजगार देना चाहिए। दूसरे साइड से कहता है मेरे को पीएसओ लेने के लिए एलजी साहब के पास जाना है।
हम्म।
अरे उमर साहब, जब पीएसओ के लिए आपको एलजी साहब के पास जाना है तो एक लाख रोजगार कहां से दोगे?
हम्म।
एक लाख आठ हजार चार सौ सोलह रोजगार 1996 से लेकर अभी तक एज ऑन डेट आप चेक कर सकते हैं गूगल में, जो मैं लेके आ गया रेलवे कश्मीर में एक लाख आठ हजार चार सौ सोलह रोजगार संजय सराफ के माध्यम से मिले, हमने हमारे माध्यम से मिले कश्मीर में।
आपके माध्यम से पार्ट।
और साथ में स्टील प्लांट हमने लगाया लासीपुरा में ढाई सौ करोड़ का, उसको हम लोग मार्केटिंग कर रहे हैं ना।
हाँ।
वी आर पॉलिटिकल पीपल, अगर कोई काम किया है, मैंने कोऑर्डिनेशन यहाँ पर की, पीसफुल एटमॉस्फेयर 2008 और 10 में पासवान साहब पास, I will just take last one minute, one thirty seconds.
हम्म। वी, वीर सराफ जी, हाँ हाँ।
Last में जब पीसफुल एटमॉस्फेयर रिक्रिएट करने की जरूरत थी, सब भाइयों को यहाँ पर पता है 2008 और 10 में जिनका भी यहाँ कंट्रोल था, जिनकी भी स्पेस थी, उनके साथ पासवान साहब को बिठाया और यहाँ पर रिक्रिएट और पीसफुल एटमॉस्फेयर कश्मीर में किया।
हम्म। हम्म।